तेके साथ अगले कॉलर से हम बातचीत करते हैं, बिहार से अगले कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं, राकेश जी ने हमें कॉल किया है, जी बताएं, क्या समस्या है आपके साथ? उम्र कितनी है आपकी उम्र होगा 30 साल 30 वार्ष 33 साल के उम्र है पेट की समस्या है उन्हें ब्लड भी आता है पांचे साल से है वह दी कि बहुत होती है पांचे साल ब्लड आने की तकलीफ की दर्द की समस्या बहुत होती पांच साल तुम्हें तो आदमी मायूस हो जाता है बुढ़ा हो जाता है और एक नुश्टा मैं आपको बता रहा हूँ आप लिख ले देखिए एक चीज आती है लाजवन्ती सब जानते है बड़ी मशूर चीज है लिख लिख लिए लाजवन्ती के बीज आते है बहुत बारिक बारिक अगर इसे पानी में डालो तो पानी जम जाता है समझ दीजे आप कैसी चीज है लाजवन्ती के बीज लाजवन्ती कहते हैं इसे लाजवन्ती और एक चीज़ आती है रसवन्ती ये एक गम टाइप की चीज़ है लाजवन्ती, रसवन्ती, कत्था कत्था है जो पनवाडी पान पे लगाता है ये सूखावा कत्था मिलता है सो सो ग्राम सब ले लाजवन्ती, रसवन्ती, कत्था और गौन मौरिंगा सफेद लिखना आप लाल वाला मतले ना गौन मौरिंगा सफेद हता है इस वसोग्राम लेकर पाउडर बना लें और इसकी गोलियां बना लें चना या मतर के बराबर या उससे कुछ बड़ी और एक सुबा एक शाम खाया करें पानी से बगार चर्बी के दूस से या जूस से भी ले सकते हैं अगर आप रही सादमी है और ये मेटेरियर खतम होने से पहले आपकी बीमारी का ठीक होना मुमकिन है कौर दर्शक हमारे साथ कोटा राजस्तान से जुड़ गए है आईए उनसे बातचीत कर लेते हैं हमारे साथ हैं गौतम जी गौतम जी क्या सवाल करना चाहते हैं मुझे तो ये जेतून सिर्का का पता करना था मेडम क्या पता करना चाहते हैं इसके बारे में आप ये जेतून का सिर्का किस चीज में काम आता है जी ठीक है छो दीए एक फल जो खाड़ी के मुलकों पैदा होता है और उसको एक प्रोसेस के तहर सिर्का बना रेते हैं जैसे यहां गन्य का अंगूर का सेप का सिर्का बनाते हैं ऐसी यह एक फल है जिसका सिर्का बनाते हैं लेकिन ये पेट की खराबी के लिए, पेट के इनफेक्शन के लिए, आतों के इनफेक्शन के लिए, लीवर के लिए, लीवर की तमाम बीमारियों के लिए और कॉलिस्टॉल के लिए और डाइबिटीज के लिए इस्तेमाल करते हैं दिन में एक या दो बार ले सकते हैं पानी से पानी में मिलाकर बहुत तेज होता है तो दो तीन चम्मच एक गिलास पानी में डाल कर अगर इस्तिमाल किया जा तो डाइवटीज भी इस्तिर रहती है और कॉलिस्टॉल का दुश्मन है और प्लेट प्रेशर को ठीक करता है हार्ट ब्लॉकिज इसकी वज़े से हमें बाइपास सर्जरी ऑप्रेशन कराना पड़त है अगर पांच्छे महीने ले लिए जाए तो इससे निजात मिल सकती है इसी के साथ एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ी हुई है रमा जी ने हमें कॉल किया है मुरादाबाद से उनसे बातचीत करते हैं रमा जी बताएं क्या सवाल करना चाहती है आप है मैं जे हकीम जी स गठिया है यह हमेशा के लिए रहेगी ठीक नहीं होगी उम्र कितनी है रमा जी आपकी मेरे 64 है और यह जो समस्या जी और दूसरा जे है कि मुझे थोड़ा ब्लड पेशर भी रहता है ठायरेट ही है अच्छा यह जो जोड़ों का बता रहें गठिया यह कब से है आपके जी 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 छोटी वाले जोड़ों की गठिया है आपको चीक है अच्छा देखिए आपको तो बहुत ताजी ताजी गठिया है मतलब एक साल भी नहीं हुआ है जो आप अगर प्रोग्राम देखती हैं तो पांच-पांच दजदस साल पराने लोग भी अच्छे हो जाते हैं अगर वो अच्छी तरह इलाज करें देखिए गठिया जो है वो खटिया पर पहुचा देता है अदमी को ऐसे गाउन की मिसाल है तो इसका इलाज है लेकिन पांच-छे महीने आप करेंगे तब इलाज है और थायराट का भी इलाज है वो भी ठीक हो सकता है एक एक करके कर ल आएं देखिए अलसी ले ले लीजिए पांच-छेसो ग्राम और उसको पाउडर बना लीजए हलकासा भून के अलसी और एक चमच अलसी रोज सुबह और शाम खाया करें और सो दो सो ग्राम आप ले लीजए गौन्ट सिया एक गौन्ट आता है जिसे गौन्ट सिया या काला गौन्ट कहते हैं ये अलक से पाउडर बना के रख लीजए जब भी ये लसी खाएं तो इसमें एक या दो चुटकी गौन्ट सिया मिला लें बड़ा कड़वा होता है बहुत ही कड़वा इंतहाई कड़वा होता है बड़ा मतलब साथ अच्छा नहीं होता उसका लेकिन फा अच्छा का इलाज है समझते हैं आप अलसी पीस के अलग रखें हलका सा फून के एक चम्मच लें उसमें एक या दो चुटकी गौन्सिया मिला के दिन में दो बार खा सकते हैं खाने के पश्चात बगए चर्बी के दूस से या पानी से लिया करें आपको फाइदा होना मु अच्छा के लिए या जिस तरह की परिशानी है बहुत ही परिशानी वाली परिशानी है बिमारी है यह दिए दौबी है और घरे नुसके भी है ये ठीक हो सकता है बस आप इतना खयालाखें कि खाना जितना आपको लगता है उससे आदा खाना खाया करें और जो भी खाना खाएं वो हजम जो आप आसानी से कर सकते हैं वो खाएं ठीके और दौबा के नाम पर केपसूल P.K.R. P. पटना कैपसूल पी केर सुबा शाम खाने के बाद या पहले भी ले सकते हैं पानी के साथ लें और एक घरे ले नसका है वो मैं आपको बतायता हूँ मेथी पांच सो ग्राम मेथी का दाना और इसको पाउडर बना लें ज्यादा बारीक ना करें तोड़ा मोटा मोटा सा रहा ह सूजी होती है ऐसा तो बहुत अच्छा मेथी दाना को पाउडर बनाएं और एक रसायन आता है जैतून का रसायन जैतून का नमक भी कहते हैं इसे आसान लेंग्वेज में और इंग्लिश में इसको कहते हैं एस्टेक जैतून ये देखने में नमक होता है लेकिन खाने में होता है यह सौ गिराम या जेट सौ गिराम इसे मिलाकर पाउडर बनाएं और आधे से एक चमच दिन में दो बार खा सकते हैं अधा अधा चमच शुरू करें और आपको ऐसा लगए कि आप दो चार दिन में ठीक हो गए लेकिन आपको यह पूरा मेटेरियल खतम करके ही चैन ल जी आदार मीना जी कैसी है थीक है मेरे मदर है 55 यह की तो उनकी एक कमर से गोती नस चाती जो पैर तर जाती है बहुत दर्द करती है उन्हें जी ठीक है और दूसरा सवाल उनके यह है कि उनको बीटी जीवी की दिकत है और उनको फिर में इबाद वो गिर गेके चोट लगी है तो किस टेम वो ब्योश्व हो जाती है जी ओमर कितनी है उनके 65 65 जी एक तांग की बड़ी प्रॉलम है उनको एक तांग कमर से होती ही नीचे पैर तक बहुत दुखती है कापी इलाज कराया पर कहीं कोई आराम निया आया तुसरा बीटी की भी है और सिर में कहते है जिर इंखेक बारी तो खुन जमा हुआ है तो वह भी होश्वी हो जाती है कई बार कि थोड़ी बार उनको पानी बारी डालते हैं वीपी की मुझ में गोली डालते हैं तो वह नॉर्व लोजिकी बड़ी महरबानी होगी आपकी हम बड़ा ठीक से सुनिये बड़ा अच्छा लगा आप अपनी मा की इत्ती फिकर कर रही है और इनके दोनों रोग ठीक हो सकते हैं देखिए जो हमारे कमर से लेकर टांगों की तरफ कोई दर्द होता है नर्व में तो इसे साइटिका कहते हैं हमारी कमर की डिस में वो रग दब जाती है जो खुन सप्लाई करने के लिए टांगों की तरफ जाती है मोटी नर्व होती है इतनी मोटी मेरी उंगली की बराबर तो वो दब जाती है तो इसके लिए एक तो घर में वैस्टरन टौैलेट होना चाहिए जो अपनी जरुरत वो उस पर बूरी करें नहीं है लगवा लिजे तो बहुत जरूरी है ये उनके लिए दूसरा कैपसुल टी केर टी फोर टाइगर आप उन्हें दिया करें सुबा शाम और अगर जल्दी भी फायदा हो जा किसी को एकी महीने फायदा हो जाता है तो वो तीन चार महीने इलाज करें ताकि इससे निजात मिल स पत्छर और ये खूण का जमना या चरबी का जमना ये चर्बी का होना या हाट ब्लॉकिष होना ये सब के लिए बहूफ अच्छा एक नस्का है जैतून का सिरका गान जैतून का सिरका जो है ये लिकविड है और इसे तीन चमच रोज़ाना पानी में मिला कर आप उन्हें पिला दिया करिए आपकी सारी समस्यां का निदान मुम्किन है एक और दर्शक हमारे साथ जोड़ गई है फरीदाबाद से विद्धिया जी ने हमें कॉल किया है विद्धिया जी आप बताएं किस तरह की परिशानी है या बिमारी है जैसे आप जूज रही है हां जी नमस्ते हां जी पूरी बात बोलिये हां जी पूरी दवई मैंने खा लिये फर्क है ठीक है अच्छा देखिए आगे दवई आगे लूँ या फर्क कितना है ये बता दीजे फर्क बहुत है 80 परसेंट तो है अच्छा देखिए तबाई और एक दो महीने खाईए आप और एक चुटकी जो खाने वाला सोड़ा है रोजाना एक चुटकी में जितना आए पानी में मिला कर आप पी लिया करिए तो कोई ऐलर्जी बगरा भी होगी तो उसका भी ठीक होना मुमकिन है आपको बहुत मुब बैक दिया बहुत शुक्रिया आप से बात करके बहुत अच्छा लगा और सीमा रानी जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गई है कॉल किया है इन्होंने हर्याना से सीमा जी सवाल कर सकती है आप जी नमस्का डॉक्टर साब आदा सीमा जी बताईए जी सर मैंने अपने हैस्व गलागे किस्ता नहीं बताये डॉक्टर ने अंजी ईक नहीं नें बताई है कहीं चर смt बेगी हना तो स्टंड्ट पर सकता है डॉक्टर कहते है न है ट्रिए हैं ठीक है देखिए मैं तो कहता हूं सब किसे कहता हूं कि बाइपास सरजरी मत कराई है, स्टंड की भी जरूरत नहीं है, जब चर्बी हमारे दिल की रगों में भर जाती है, तो स्टंड डालते हैं या बाइपास सरजरी करते हैं, एक ऐसा निसका जो इतना काम्याब है कि जिसने भी इस्तमाल किया, उसको फाइदा होता है, मैं अप आपको भी फाइदा हो तो आप भी शेयर करते जाएए, मेरे इतने वीवर से जब फाइदा होता है, तो हजारों लोगों में शेयर करते हैं, देखिए, लीबू का रस, एक लीटर निकालें, अपने हाथ से बना के दें अपने पती को, बहुत खुश होगा पती भी और भग इसको मिकस कर दें, यह पांच महींए कीदवा है, आपके पती की, और इन पांच महींए में उनकी नर्व जो बलॉक है, वो पहले महींए से खुलने लगेगी, पांच महींए होते होते उनका रोगमक्त होना मम्किन है, बलड़ पेशर से भी निजाएत मिलेगी, हार्ट ब् झाल प्रवादूट वार्वार्व थार्वार्वाई।